तुम जो गुछा भी करो तो मझे प्यार लगता है चाने क्यूं मैं तो जो भी कहू तुम्हें इकरार लगता है चाने क्यूं जोडो भी यदा पास आखे जरा बात दिल की कोई कह दो ना है शोना है शोना तेरा विदू से जड़ दे तेरा विदू से जड़ दे तेरा विदू से मला एकरार बन गए खाबों का मेरे मकार बन गए आप की तारिफ में या कहे आप हमारी जान बन गए या मारा हुआ या मारा हुआ या मारा हुआ इश्क का ये सितन ना गवारा हुआ अधा आपी जार चोट का उगए होआ अथ ञीन करे लियाasu कि मतल़ कर दीज रहते हुआ या क्ति जड़ह शे देविदू फेए संसक्क्रा आपलाँ गीन के मनेकर नहीं कर दाई सब सीड़न टाइब का गड़्या धरता है आज जोट सेंट लोग के साथ एससी मैं देखा भी हुआ है, इसलिली नियू स्टाइल का क्रिएक करने के कोशिश की है और यह ना मतलब modern टाइप्स लोगों के लिए मेक अप लूग है सो प्लीज मुझे जज मत करना कि आपने ब्लाउज ऐसा पहना है या साड़ी नेक की पहनी है या बिंदी नहीं लगाई है क्योंकि थोड़े आजकल के लोग होते ना उनको थोड़ा से ऐसे ही पसंद आता है आ य lleva la look na bohut जाद discussedantantretative लग रहा है और बहुत ही simple look he मैं जयादा में समान नहें लेया बहुत कम कम समान रहा हम मैं प्रोड़क के साथ मैंने create करने के कोशिश की है और जितना attractive लग रहा है उतना easy वह है गाईज प्लीज जरूर इसको वाच करना और अपनी फ्रेंद्स और फैमिली के साथ शेर करना अगर अब भी डग आपने मुझे इंस्टेग्राम नहीं किया है तो यह क्या कर रहे हो याद मैं कबसे आप लोग को बोल रहे हूं बोल्ड लिप्स के साथ जादा मैंने कुछ हैवी ज्वैलरी डाली नहीं है तो आपके लिए काफी हल्फुल होगी यह वीडियो को फुल वाच करना आपके लिए मैं कंटेंस तो प्लीज जो सब्सक्राइब मैं चैनल ना विए अनी बाइस टाइम लिए सब्सक्राइब मैं अपनी स्किन केर अच्छे से करूंगी बिकॉस मेरे फिट में आगया है पिम्पल आपको सामने ही सामने दिख रहोगा सबसे पहले हम यांपे आप अब्सकुनस का टोनर लगाते हैं एक आपके जितने पॉर्स होते है और जब समीन हो जाते हैं मिनिमाइस हो जाते हैं चैनल किकेर करना बहुत ज़यादा लंबे समय तक ठीका भी रहगा गुट वाइप का वाइटमिन C वाला यहां पर मैं फेस सीरम लगा रही हूँ इसका टेक्स्चर ना वाटर बेस है मतलब वाटर बेस टेक्चर है इसका तो बहुत ज़दा ओईल ओईल नहीं लगता है तो अगर आपके स्किन मेरी तरह है कॉमिनिशन है तब आप इसको ट्राय कर सकते हो काफी अच्छा सीरम है सो जल्दी जल्दी अब मत लगाते जाओ ठीक है थोड़ा थोड़ा टाइम रुको इसकिन के अंदर अब्सॉर्ब होने दो सी जी जी कोस्मेटिक की है मॉस्चुराइजिंग क्रीम है इसको नहीं डेली रूटीन में भी लगा लेती हूं कभी-कभी इससे में बहुत अच्छा सब मैं मसाज करके सोती हूं सो बहुत ग्लोई-ग्लोई से एफेक्ट आता है सब काफी अच्छी लगती मुझे वाली क्र इसका तो जब तक यह मेरे फेस कंदा अब्सॉर्ब हो वही जो बच्छी है हाथ में अपने हैंस में लगा लोगी माय ग्लैम की लिप बाम लगाई अन यहापे मेरे स्किन केर कंप्लीट करने के बाद अगर आप बेस बनाते हो ना बहुत अच्छा लगता है स्किन केर के बि फिछ स्किन क्यार देख तो ट्राय करती हूं यह पर मैंने एक ब्राइमर लगा लिया अच्छा से रखे लगा कर लिया अच्छा प्रायमर दुरूर लगा करो आपके मिशय पोर्स होते है बर्र हो जाते है फिल जाते हैं बेस लंबी समय तक सिका रहता है बेस लम्बर स्मू से लगता है नहीं लगता है तो मैं आप लोग के सामने ही ट्राय करें हूँ अच्छे से डॉट डॉट करके अपने फेस में अपलाय करूंगी इसका टेक्स्टर बहुत ज्यादा ही थिक था और इसके फ्रेग्रिंस बहुत कंदी थी गाइस यहां पर अच्छे से मैं पहले ब् तो मैंने किया ना अभी जब मैं इसको ब्लेंड कर रही हो तो पता रहा है हाँ एड देड मैंने सही कर लिया था बढ़ इसके सारी कव्रेच चली गहीं तो प्या कर सकते हुए इसलिए मुझे सच बता हो मतलब मैं रेकेमेंड नहीं करूंग फांडिशन ऐन्नीवेश परफ इनसाइट के आती अगर आप यह वाला नहीं पर्चेस कर सकते ना तो आप इनसाइट का तो डिफिनेटली पर्चेस कर सकते हो हिलेरी रोडा का यहाँ पर मैं पाउडर लगा रही हूँ यह सेटिंग पाउडर है अच्छे से मैं अपने बेस को अंडर आई एरिया को सबसे पहले मैं सेट करती हूँ और साथी साथ इसी से अपने पूरे फेस को भी मैं सेट कर लूँगी अप छोड़ दो लगा करके छोड़ दो जब तक आपने आइब्रोस फिल कर लो इस से क्या होता है इसको जितना प्रोड़क्ट कहा ना होता यह खा लेता है सोक करना होता है а आप लगाने के बाद तुरंट इसको रिमूव करोगे न तो केकी हो जाएगा मतलब आपका बेस केकी हो जाएगा मैं क्लियरली बोल रही हूं पोपल की पैलेट से मैं अच्छे से यहां पर अपनी आइब्रोज को फिल कर लिया ब्राउन शेट से जब तक मेरा बेस पी रेडी है उसको मैं पाउडर वगेरा सब निकाल रही हूं अच्छे से अभी देखो बिलकुल भी गंदा नहीं हो रहा है केकी नहीं हो रहा है बिकॉस मैंने छोड़ा था उसको काफी टाइम के लिए ठीक है मतलब दस मिनट के लिए जब तक मैं अपनी आइब्रोज फिल कर रही थी यार आइब्रोज फिल करने मुझे टाइम लगी जाता है क्या करूं मुझे सबसे गंदा गाम पता है क्या लगता है आइब्रोज को फिल करना और हाँ सेकेंड आइलाश लगाना बहुत बोरिंग काम लगता है यार सच्छ में यार मतलब स्वीश ब्यूटी की मैं आईशेडव पैलेट ले रही हूँ और उसमें से मैंने लाइट कलर का ब्राउन शेड लिया है आपके सामने जो लिया वही और उसको न मैं रेने कोस्मेटिक वाले फलफी ब्रेस से अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ ठीक है मैं अच्छे से ब्लेंड करती जाओंगी ज्यादा ऊपर नहीं लेके जाओंगी सिर्फ मैं अपनी क्रीज लाइन में ही ब्लेंड कर रही हूँ ओके या मैं मतलब जितना मैं बहुत टाइम देती हूँ अपने आई मेकप को कि भाई जितना मतलब जब तक मैं सेटी स्वाई नहीं होंगे तब तक मैं अपना आई लूग करती रहूंगी अब देखो आई लोग हो गया है देखो थोड़ी आई को डेप्ट क्रियेट हो गया मतलब डेप्ट मिल गई है जब मैंने क्रीज लाइन में इतना लगाया ना डार्क शेट एले टीन का में काजल ले रही हूँ बहुत थी सस्ता वाला काजल है और बहुत अच्छा चलता है मतलब अब इसमें मैं नीचे ब्राउन कलर लेके थोड़ा सा फिल थोड़ा सा मोटा थिक कर रही हो उसको और ताकि यह मतलब इसमज भी ना हो क्योंकि गर्मिया भी है तो पसीना विशन ना है तो इसमज भी ना हो तो वाटर प्रूफ भी हो जाता है इससे और फिर मैं एक ब्रश लेके मिनिसो का और साथी साथ इन दोनको ऐसे ब्लेंड करें हो ताकि इसमोकी सा एफेक्ट आ जाए इसमोकी इसी को बोलते हैं अगर आपको इसमोकी लुक करना है तो आप नीचे से ऐसे कर सकते हो काजल लगा कि उसको नीचे मैंने आईशेदो लगा फिर इसको सब चीक बों में जॉड़ाइन में लगने लगती स्ट्रेक लगने लगती है और कॉंटूर करने बहुत जरूरी है अब कॉंटूर करने के बाद आपका फेस थोड़ा पतला लगता है चिजल लगता है डाइमेंशिन मिल जाती है और फिए अभी जो हमने किया उसको मैं की है ठीक है अभी अच्छे से ब्रश की हपसे मैं ब्लेंड कर लोगी उसके बाद यह है पैलेट है पॉप एक्सो की यह मैंने खुद पर्चेस की थी बहुत मुझे अच्छा लगा था इसका पैकेजिंग उससे मैंने दोनों शेड ले करके और अच्छे से मैंने अपने जहां में में पॉइंट से लगा लिया चीक्स में नोज में क्यूपिट बो में क्यूपिट बो में और फोर हैड में आइस के कॉर्णर में और ब्राव बोन में यहां जहां मतलब में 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 पॉइंट से इसके वहां वहां पे मैंने लगा लिया काफी अच्छा वाला हाइलाइट यह बिल्कुल नेचुरल सा ग्लो प्रॉवाइट करता है और गोल्देन कलर का मुझे थोड़ा यूज करना था तो यह थोड़ा सा गोल्देन कलर का ही था नाइका का यह करल है इतिंक एकमें नायका का यह मस्कारा था और मैंने इसको खुद खरी दा था इतना सही मस्कारा है मतलब अभी थोड़ा सूख या था तो मैंने इस पर लेंस वाटर डाले थी इसके फ्रेग्रिंस भी खाई बहुत अच्छी है और अगर आप इसको बिना आई लैशेस के भी लगाना चाहो तो बहुत इजिली ना ये बहुत वॉल्यूम दे देता है आई तो काफी अच्छा है मतलब ठीके अपर लैशेस लोवर लैशन पर लगाऊंगी और मैं ठग गई थी मेकप करते करते तो यहां पर मैं पानी पी रही थी ता बड़ा पिंपल भी आ गया तो वहां दर्द भी था थोड़ा अच्छा ऐसा होता है जहां लगी होती वहां पर ब पर लिए तो फिर मैंने क्योंकि अच्छे से कर लिया फिर से मस्कारा लगाया और यहां पर मैं फेस केने जाका ब्राउन कलर कर लिए उससे मैंने कर लिया ठीके लाइन क्रेट कर लिए यहां पर बेला वास की 08 नंबर है इस लिपस्टिक का बिल्कुल ना जामूनी में बार्न टाइब का बहुत डार्क शेड था तो मैंने लगा लिए क्योंकि में साड़ी से मैचिंग था पहले अपर ब्राउन लगाना से अबीड कालिया थो यह वालों मैंने थोड़ा सा कर लिया था मतलब की मैं आपको खुली कर लेती हुँ हम वीडिओ निच सामने आप मैं अच्छे सीरम लगा लिया अगर सीरम नहीं लगाओंगे तो आपके जो बाल है ना वो खिचने लगेंगे स्ट्रेटनिंग के ताइम और अब देखो मेरे बाल कितने अच्छे से मैं थोड़ा मॉजन टाइब कर रखा है एसर नहीं कि मैं बस था नहीं बस एक मंगल सूत्र जाला एंड चूडियां पहन रही हूं हैंड क्रीम लगाई यह यह मेरा फाइनल लुक है आपको बहुत पसंद आएगा और अगर वीडियो पसंद आएगी ना तो प्लीज लाइक श